एक इबादत है कोई खेल नहीं, कोई मजाब नहीं, यह आपके जमीन का कोई ट्याक्श नहीं है, यह कोई बीमा और इंशूरंस कमपणी का हिसाब किताब नहीं है, यह कोई चौराहे पर और चौप पर खड़ा होने वाला ट्राफिक इनिस्प्रेक्टर नहीं है, कि आपकी गाड़ी को पकड़ा, आपने सो रुबे की नोट ठबा दी, और आगे के लिए बढ़ गए, और आप जुर्माने से बजगए, इसको हिसाब करना पड़ेगा, इसका किताब करना पड़ेगा, जिसको देना है, उसको देना पड़ेगा, जिस तरीखे से देना है, उस जिसे उसकी नमाज पुमन लेगी रमज़ानी मुमारत में रोज़ेदार रोज़ा रखते हैं लेकिन इफ़ारी ही पर मगरी पर इफ़ार करते हैं क्यों जनाब अगर जोहर में इफ़ार करें तो क्या बुरा है असर में इफ़ार करें तो क्या बुरा है पांच बचकर बावन मिनित पर इस्तारी का वक्त है पांच चालीस पर इस्तार करे तो क्या बुड़ा है कर ले अपनी मरदी से करे अपनी मरदी से रोजा नहीं हो सकता अपनी मरदी की नमाज नहीं हो सकती अपनी मरदी की अबादत नहीं हो सकती अपनी मर्दी का हज नहीं हो सकता तो फिर अपनी मर्दी की जगात कैसे हो जाएगी लोगों ने मदाख मना रखा है इसलाम की मुनियाद बांच चीजों पर है एक तोहीद पर कलिवें तैयबा पर दूसरे नमाज पर तीसरे रोजे पर चोथे जगात पर पांच में हज बैतुल्ला पर जैसे नमाज बनियाद है जैसे तोहीद बनियाद है जैसे हज बैतुल्ला बनियाद है जैसे रमदान के रोजे बनियाद है इसी तरीके से जगात भी बनियाद है हम उने मजब बना रखा है होपो हमने अपनी महनत से कमाया और मशक्त से कमाया ये आलिव लोगों को काम नहीं है ये सफीरों को काम नहीं है ये वुजर्गों को काम नहीं है हमारे माल का ट्यास हम से पूछा करते है वहाँ इस्टेशनों में रिश्वत ली जाती है यहां लाइर अप्ती फीज लेता है हाथ पिड़ों के अंदर बिल दे दे कर ठक गए और मस्जिद को जाओ तो मौलवी संग करता है के मालों के जखात निकालो लिख लो और लिख कर रख लो पलों के बांग कर रख लो और दिल में कंदा कर लो एक वकव आएगा मेरे बाई आज अगर अप्टी मरजी से आप जखात नहीं निकालेंगे अल्ला के रास्ते में अल्ला का हग अदा नहीं करेंगे गरीबों को, मिस्कीनों को उनका हग नहीं देंगे याद रख लो अल्ला की लानत का शिकार हो जाओगे नभी की लानत का शिकार हो जाओगे ये जिन्दगी माउच से पहले एक फुटे की एक दरदर फिलने वाले जरिंदे से बच्टर जिन्दगी हो जाएगी माल रहेगा माल इस्तमाल के लायक नहीं रहेगा रूपिया रहेगा रूपिया इस्तमाल के लाइख नहीं रहेगा गरीबों का हक अगर किसी ने दबाया विस्कीनों का हक किसी ने दबाया देवाओं का हक अगर किसी ने दबाया मदारित अग्या का हक अगर किसी ने दबाया याद रखो कि खुदा के साथ अगर कोई नापर्मानी हो जाए कोई गलती हो जाए खुदा माफ कर सकता है उसकी मखलूख को भूका रखोगे उसकी मखलूख को तंग करोगे उसकी मखलूख को हक अदाना करोगे उसकी मखलूख को मुश्किलात में तकलीफ होगे अल्ला की पस्ट अल्ला मात नहीं परवाएंगे अरे आप क्या जकात के बारे में कमी बेशी करकर अल्ला के अजाब से बच जाएंगे अल्ला की फिटकार से बच जाएंगे नभी की फिटकार से बच जाएंगे आहे तो आल, जनावि मुहम्म्मद الرसूल्लाइ ﷺ के दोरे मुबारच में एक साहिप थे, उनका नाम था सालवा आए करीब थे, नबी अ करीम जनावि मुहम्मद الرसूल्लाइ ﷺ से दर्खास की या रसूल्लाइ ﷺ आप मेरे लिए दुआ फर्माएं अल्ला मुझे मालदार परमा दे अल्ला मुझे लगपती बना दे अल्ला मुझे कड़ोर पती बना दे लोग मांगा करते हैं ना मांगो अल्ला से माल भी मांगो अल्ला से दौलत भी मांगो अल्ला से इज़त भी मांगो अल्ला से दुनिया भी मांगो लेकिन जब माल मिल जाए तो कंजूसी ना करना माल मिल जाए अपने हातों को तंग ना करना माल मिलने के बाद जो हातों को तंग करता है कंजूसी करता है गरीबों की जो आहजारी लेता है मिस्कीनों और बेवाओं की यतीमों की जो आहजारी लेता है अरे मेरे भाई, तू अगर दूआ करे, मैं अगर दूआ करे, कोई कामे के खिलाफ को चिवट कर दूआ करे, कभी कोई आदमी नभी के रोजे की चाली से चिवट कर दूआ करे, नभी की मजजिद में सज़ता रेज होकर दूआ करे, कोई समानत नहीं, कोई गारंटी नहीं, कि किसी गरीब का हक मारा है किसी देवा का हक मारा है आप अच्छा अच्छा खाते रहे गरीब आपके खाने की खुश्वों को सूम कर अपने दिल से रूता रहा आपके बच्चे शाहना कपड़े पहने रहे सुबह में एक लिबास शाम में एक लिबास दो पहर में एक लबास अलग अलग कबड़े पहन कर वजीरों के शाहना लबास पहन कर जाते रहे गरीब अपना पेवन लगा कबड़ा देवा और मिश्कीन अपने सीपरों के अंदर वो इड़ करते रहे और उन्होंने देखा ये वो ख़वीश मालदार है जिसने अपने माल की जगात नहीं निकाली अपने माल कहा अदा ना किया ख़वीश मालदारों ख़वीश कमीलों के जिल्होंने अपने माल की जगात नहीं निकाली अपने माल पर अजदा बनकर बेटे हुए है ये मरीश अगर मर रहा है इस मरीज के खातिल तुम हो अगर कोई नंगा फिर रहा है उसके कपड़ों को तुमने च्छीना है अगर कोई पेट पर पत्थर बांदा हुआ है उसके पत्थर तुमने बांदा है तुमने लोगों को भूका किया तुमने लोगों को प्यासा किया अगर कोई खबीस वालदार ये कहता है खुदा पैदा करने वाला खुदा पालेगा खुदा परवरिश करेगा हमें वाल देने की क्या जरूरत है अरे मलून जब तुब पैदा हुआ था तो तेरे माँ के पैट से जवीन लाया था तेरे माँ के पेट से जायदात लाया था तेरे माँ के पेट से पराबटी लाया था तेरे माँ के पेट से दुनिया की भ्यांगों का चेक लाया था नंगा पैदा हुआ था गंदा पैदा हुआ था आंखे बंती, कामे बंते और कपड़ा जिसम पर नहीं था शीधड़ा किसी ने दिया तो तेरा जिसम छूप गया किसी पड़ोस की अउरत ने तिरी माँ के सीने से दूप सूप गया और तू तड़क रहा था पड़ोस की काफिरा मुश्रिका यहुदो नसाराद चमारन अउरत का दूप तेरे हलक पत्र डाला गया तो तिरी चान बच गई नंगा पैदा होने वाले गंदे पैदा होने वाले अंदे और बहरे पैदा होने वाले आज किस दुमान से कहता है ये माल मेरा है ये माल तेरा नहीं ये माल खुदा की अमानत है जो अल्ला तबारत गाला ने तुझे दे रखा है आग सफीरों को देखकर शेहरा फिसोरने वाले और फेशानी पर बल डालने वाले गरीबों को हिकारत की निगा से देखने वाले और मिस्कीनों और यतीमों को जरी हिवी निगा से देखने वाले खबीद इनके माल को जमा करकर आज तो औरत को सोना पहरा रहा है इनके माल को जमा करकर आज तू प्रापटिया बना रहा है आज तू बच्चाएंगा आज तू किजी तरीखे से तेरी जिन्दगी गुजर जाएगी लेकिन वो खुदा वाहिद और वो खुदा जुल जलाल वो माली की योवी तीन जो दो बकरियों में इंसाफ दिलाने वाला है जो जालिम और मजलूम में बदला दिल्वाने वाला है मजलूम को उसका हग दिल्वाने वाला है भे सिंग की बकरी को जब सिंग वाली बकरी ने दुनिया में मार दिया खुदा बंदे खुदूस कियावत के दिन उसको सी इनायत करेंगे और कहेंगे कि जितने सीन इसमें मारे इतनी मरतमा मार दो जो खुदा बक्रियों से उनको उनका हग दिल्वा रहा है खवीस, मालदार, कंजूस विल्डिगों पर विल्डिगे तामीर करने वाले तकब्र और सक्र के किड़े तेरा मकाम खुदावन्दे कुदूस के यहाँ अगर जखात का माल नहीं निकालता और अल्ला के रास्ते में कर्च नहीं करता याद रख ले कितना विमल का कीमती कबड़ा तू पहले और कितना राइमांज का जाबान का रषिया का चाइना का पबड़ा पहले तु तेरी जड़ु के सामने क्रीमती हो सकता है भुदा की निगाह में सेरा वखाँ पाहाने के किड़े से बत्त है अगर तू अपने मालों की खगात नभी में अपने जमाने के सालबा को नहीं कहा या वैहा सालवा, ऐ सालवा तेरी तबाही हो, ऐ सालवा तेरी बरबादी हो, ऐ सालवा तू तबाहो जाए, बलके हर जमने के उस सालवा से कहा, जो सालवा, रिश्वत ने माल जमा करता है, मरीबों का हक मारता है, यतिमों का हक मारता है, मिस्किनों का हक मारता है, वेवाओं का हक मारता है नादारों का हक मारता है या वैहा सालवा 14 सदे के सालवा विल्यूर के सालवा करनाटका के सालवा शिवादी नगर के सालवा कमरशल के सालवा यंजी रोट के सालवा या वैहा तेरी तबाही हो तेरी बरबादी हो नभी ने जकात ना निकालने वाले सालवा की तभाही चाही, बरबादी चाही, खुदा की खुदा की खुदा मेरे भाही, नभी ने बरबादी चाही हो, तो तेरी माँ तेरा खोया हुआ मकाम नहीं दिला सकती, तेरा बाफ तेरा कोया हुआ मकाम नहीं दिला सकता पंद्रा मजजिनों का चौदरी बन जा अठारा अंजुमनों का सदर बन जा और कई एकर जमीन का कडोड़ पती ए और उसका तु प्रापटी का उनर बन जा अठार बन जाया लगजाए नभी की अहगारी लगजाए और नभी के परवादी के जूले लगजाए अठार बन जायाए अठार बन जाया चौदर बन जाएगी